हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और तैयारी भी बहुत अच्छी तरीके से कर रहे होंगे, क्योंकि हमारी ये जो क्लासें चल रही हैं छोटी छोटी क्लासें हैं, लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाली हैं। हम यहाँ से देख रहे हैं कि हमारे PREVIOUS YEAR में 2021 और 22 में जो दिसंबर जनवरी तक हमारा एग्ज़ाम हुआ था ऑनलाइन सीबीटी एग्ज़ाम, उसमें EVS के कहाँ कहाँ से क्वेश्चन लिए गए थे। हम सारे के सारे वो क्वेश्चन कर रहे हैं जो आपकी बुक से लिए गए थे, EVS की एनसीईआरटी बुक से। और हमें ये भी अब देखने को मिलेगा कि कितने सारे क्वेश्चन एग्जाम में रिपीटेड हुए हैं, जो कि 16 से 21 जनवरी के बीच में हुआ था। तो कम से कम हर शिफ्ट में 3 से 4 क्वेश्चन रिपीटेड आ रहे थे लगातार, बस थोड़ा थोड़ा घुमा फिरा के आ रहे थे, लेकिन रिपीट हुए थे। अब ये सोचिए अगर हम इस सीरीज को पूरी कर लेते हैं 16 दिसंबर से लेकर के 21 जनवरी तक के अगर सारे क्वेश्चन हम कर लेते बुक से जो पूछे गए थे, तो कितनी फ़ायदेमंद रह सकती है हमारी ये सीरीज है। हो सकता है कि हमें इस सीरीज़ से हमारे एग्जाम में जो आपका पेपर होगा उस शिफ्ट में आपको 5 से 6 या फिर 10 क्वेश्चन तक देखने को मिल सकते हैं। तो इस सीरीज़ को आप बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। और जो लोग जुड़ चुके हैं सेशन में, एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए सभी के पास में और वीडियो को लाइक कर लीजिए। उसके बाद शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन था आपका, ये 22 दिसंबर की शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर है। 22 दिसंबर 2021 को जो EVS में क्वेश्चन पूछे गए थे वो क्वेश्चन है। देखते हैं, पहला क्वेश्चन आया था, आपका घर एक्स पर स्थित है और आपका विद्यालय वाई पर स्थित है। अपने विद्यालय पहुंचने के लिए आप पहले ठीक उत्तर दिशा में 3 किलोमीटर जाते हैं और फिर ठीक पूर्व दिशा में 4 किलोमीटर जाते हैं। वाई पर आपके विद्यालय के सापेक्ष आपके घर की न्यूनतम दूरी और उसकी दिशा क्रमशः है 7 किलोमीटर दक्षिण या फिर 2 किलोमीटर पूर्व या फिर 5 किलोमीटर दक्षिण और पश्चिम या फिर 5 किलोमीटर उत्तर और पश्चिम। सभी लोग इसको लगाइए और इसका आंसर करिए कि देखिए आप लोगों का सही आंसर आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, जब तक हम इसको हल कर रहे हैं। सभी लोग करिए इसको हल। तो इसमें क्या कहा गया है कि आपका घर एक्स पर स्थित है और आपका विद्यालय वाई पर स्थित है। तो देखते हैं, हमारा घर मान लीजिए एक्स से ये यहाँ पर स्थित है। उसके बाद में है अपने विद्यालय पहुँचने के लिए आप पहले ठीक उत्तर दिशा में 3 किलोमीटर जाते हैं। यहाँ से हमारा विद्यालय ऊपर की साइड में हुआ, ये हमारा घर था, यहाँ से हम ऊपर के कितने किलोमीटर, 3 किलोमीटर, 3 किलोमीटर ऊपर जाते हैं, फिर ठीक पूर्व दिशा में 4 किलोमीटर जाते हैं वाई पर। तो उसके बाद में यहाँ तक हमें जाना पड़ा 3 किलोमीटर, फिर हमें यहाँ से मुड़ना पड़ा वाई के लिए, यहाँ पे हमारा विद्यालय था, यह है 4 किलोमीटर। ठीक है, अब हमसे पूछ रहा है कि यहाँ से लेकर के हमसे हमारे विद्यालय, विद्यालय के सापेक्ष आपके घर की न्यूनतम दूरी और उसकी दिशा क्या होगी, ये पूछा जा रहा है।
तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक आप इसको मिला लीजिए। फिर आपको इसमें क्या करना था, ये जो दिशा है आपको बतानी थी। तो यहाँ पर आप एक प्लस का निशान बनाइए, ऊपर हो गया उत्तर, नीचे हो गया दक्षिण, इधर है पूरब और इधर है पश्चिम। राइट साइड में पूरब रहता है और लेफ्ट साइड में पश्चिम रहता है, ऊपर उत्तर और नीचे की तरफ दक्षिण रहता है मैप में। तो आपको ये जो दूरी थी ये आपको बतानी थी। दूरी कैसे निकालते हैं, पाइथागोरस प्रमेय यहाँ पे लगेगा। तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर कितना हो गया, तीन तीन नौ और चार चक्कू सोलह, पच्चीस हो गए। पच्चीस हो गए तो पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है, पाँच होता है, तो ये आ जाएगी पाँच। अब पाँच क्या है, उत्तर दक्षिण है, मतलब कि क्या है, तो ये आ रहा है दक्षिण पश्चिम, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या निकल के आ रहा है, दक्षिण और पश्चिम निकल के आ रहा है, दक्षिण और पश्चिम पाँच किलोमीटर। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन जो था बिल्कुल सही है, पाँच किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। दूसरा क्वेश्चन था हमारा मिलान करने वाला। देखिए लगातार ये शिफ्ट में अब क्वेश्चन आ रहे हैं जो हमें मिलान करवाया जा रहा है। पहले क्वेश्चन बना था पहली शिफ्ट में, जो कि ऐसे ही एक नंबर का क्वेश्चन बना था कि गोवा में क्या मतलब किस प्रकार की सब्जी खाई जाती है। अब आपसे मिलान करवा रहा है, तो चलिए मिलान करते हैं। अगर आप लोग लगातार क्लास देख रहे हैं तो अब तक तो अब तक आपको याद हो गया होगा कि किस राज्य में किस प्रकार की सब्जियां या फिर पसंदीदा भोजन खाया जाता है। पाठ का नाम है खाना अपना अपना, कक्षा तीन की किताब से पूछा गया था, खाना अपना अपना नामक पाठ से। गोवा में किस प्रकार का भोजन खाया जाता है, कश्मीर में किस प्रकार का भोजन खाया जाता है, केरल के लोगों को किस प्रकार का भोजन पसंद है और हांगकांग के लोगों को किस प्रकार का भोजन पसंद है। तो देखते हैं कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, एनसीईआरटी की बुक से। ये देखिए, मैं हांगकांग में रहती हूँ, मुझे और मेरी माँ को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है तब हम पास के एक होटल में जाकर लिंग हु फैन खाते हैं। रिपीटेड क्वेश्चन है, लगातार तीसरी बार रिपीटेड क्वेश्चन आया है। सोलह से लेकर के अभी हम बाईस का ही कर रहे हैं, तीन बार ये क्वेश्चन पूछा गया इतने दिनों में। सोचिए कितनी बार रिपीट होते हैं सारे के सारे क्वेश्चन। तो PREVIOUS YEAR क्वेश्चन पेपर हल करना बहुत ज़रूरी है CTET के लिए। तो चलिए देखते हैं, हांगकांग का मिलान आप कर दीजिए, आपको कहाँ से करना है। तो हांगकांग का मिलान करना है टू वाला, हांगकांग का हो गया टू वाला, पकाया हुआ सांप। अब उसके बाद में देखते हैं कौन सा है। उसके बाद में है कश्मीर। मैं कश्मीर में रहती हूँ, सरसों के तेल में बनी मछली मुझे पसंद है। क्या कह रही लड़की है, कह रही कि मैं कश्मीर में रहती हूँ और मुझे सरसों के तेल में बनी मछली पसंद है। तो चलिए मिलान कर लेते हैं। कश्मीर दिया है और सरसों के तेल की बनी मछली सबसे नीचे दी है, तो इसका हो गया फाइव वाला, कश्मीर का हो गया फाइव वाला। आगे देखते हैं, आगे दिया होगा अब गोवा। एक बार हम गोवा गए, वहाँ हमने मछली खाई, पर स्वाद बहुत ही अलग था। माँ ने कहा अरे या तो नारियल के तेल में बनी समुद्र की मछली है, यानी गोवा में नारियल के तेल में मछली बनाई जाती है, आपको याद रखना है। नारियल के तेल में बनी मछली कहाँ होती है, गोवा में होती है। तो मिलान कर दीजिए, गोवा में नारियल के तेल की मछली, यानी इसका हो जाएगा चार वाला गोवा का। अब बच गया केरल, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है तो सभी को पता है केरल में प्रसिद्ध है ये देखिए, मैं केरल में रहता हूँ, मुझे सबसे अच्छी दो चीज़ें लगती हैं, वे दोनों चीज़ें मेरे घर के आंगन में उगती हैं। एक जो है वो ऊपर ऊंचे पेड़ पर और दूसरी ज़मीन के नीचे। बस नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टेपियोका मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। तो इसका मिलान आराम से कर दीजिए आप लोग। देखिए केरल का हो गया करी के साथ उबला हुआ टेपियोका, इसका हो गया तीन वाला। अब सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, सभी लोग बताइए एक बार, इसका आंसर करिए, सही आंसर बताइए क्या है इसका। तो पहले का हो गया चौथा, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। ये जो फोर वाला है ये सही हो जाएगा। चलते हैं तीसरे क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीन आया था, मिर्च हमारे देश के प्रत्येक भाग में उपयोग होने वाला एक महत्वपूर्ण मसाला है। इस मसाले को व्यापारी हमारे देश में कहाँ से लाए थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईवीएस का क्वेश्चन था, आपकी बुक का क्वेश्चन था। तो सभी लोग एक बार आंसर करिए और कमेंट बॉक्स में बताते हुए चलना। आपको लास्ट में बताना है सभी को कि आपके पंद्रह क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन सही निकले, और अगर आपकी शिफ्ट के ये क्वेश्चन आए थे तो आपको वो भी बताना है कि ये आपकी शिफ्ट में पूछे गए थे बाईस दिसंबर को या फिर नहीं पूछे गए थे। जितने लोग चैनल पर नए जुड़ रहे हैं, आज पहली बार क्लास को देख रहे हैं, उनको बता रहे हैं एक बार, उनको ये सूचित कर रहे हैं कि ये जो हमारी क्लास चल रही है सोलह दिसंबर से लेकर के इक्कीस जनवरी तक कि जितने भी आपके पेपर हुए हैं ईवीएस उसको हल करवा रहे हैं यहाँ पर। तो आप नियमित रूप से अगर हमारी क्लास को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा कि आपके पास हमारी सारी नोटिफिकेशंस आती रहें। वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को एक बार सभी के पास में शेयर करके लाइक कर दीजिए। इसका सही आंसर आप लोगों को बताना था, तो चलिए पढ़ते हैं क्या हो जाएगा। कौन कहाँ से आए जी। यहाँ पे दिया है इसे पुर्तगाल देश के व्यापारी, ये देखिए यहाँ से पढ़ना चालू कीजिए। इसे पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से भारत लाए थे, अब यह सारे भारत में उगाई जाती है। तो ये लाए तो थे पुर्तगाल के व्यापारी, लेकिन कहाँ से लाए थे? दक्षिण अमेरिका से लाए थे। तो सही आंसर हो जाएगा दक्षिण अमेरिका। इसको लाया कौन था? इसको पुर्तगाल के व्यापारी भारत को लेकर आए थे। कहाँ से? दक्षिण अमेरिका से लेकर के आए थे भारत पुर्तगाल के व्यापारी। इसको आपको याद रखना है। यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन बने थे आपके सोलह से लेकर के इक्कीस जनवरी तक, जब तक एग्जाम हुआ था तब तक। आगे देखते हैं अब हैं क्वेश्चन है, गुजरात के निकटवर्ती राज्य हैं। रिपीटेड क्वेश्चन है, इक्कीस दिसंबर को भी क्वेश्चन पूछा गया था और बाईस दिसंबर को भी क्वेश्चन आया है गुजरात के निकटवर्ती राज्य के बारे में। तो आंसर कर दीजिए सभी लोग एक बार। चलिए मैप देख लेते हैं, फिर आंसर करिए। ये देखिए यहाँ पे गुजरात है, तो इसके सटे हुए राज्य हैं वो है राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। कौन है? राजस्थान है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र है। अब यहाँ पर देखकर बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। तो देखिए पहला ही ऑप्शन जो है वो है राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात के निकटवर्ती राज्य। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक नहीं है, कट गया। तीसरा है राजस्थान, बिहार नहीं है, ये भी कट गया। चौथा है राजस्थान, कर्नाटक नहीं है, ये भी कट गया। यानी ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही होगा, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश जो है गुजरात के निकटवर्ती राज्य हैं, जो गुजरात के साथ में सीमा बनाते हैं।
चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है, उस पक्षी का नाम जिसकी आंखें मानव की तरह सामने की तरफ होती हैं। रिपीटेड क्वेश्चन है, सभी लोग इसका आंसर करिए एक बार। ये क्वेश्चन हम आपको करवा चुके हैं अपनी तांडव सीरीज, ये जो हमारी चल रही है सीरीज, इसी के अंतर्गत अगर आप लोग लगातार हमारी सीरीज देख रहे हैं, चार सीरीज पीछे हम करवा चुके हैं, चार क्लासें हो चुकी है सीरीज की हैं, चारों क्लासों को आप जरूर देखिएगा। और जब तक ये क्लास चलेगी 21 जनवरी तक के सारे क्वेश्चन आपको हम करवाएंगे EVS के, जहाँ जहाँ से पूछे गए थे, तो आपको पता चल जाएगा कितने क्वेश्चन रिपीट होते हैं, बार बार रिपीट होते हैं और बिल्कुल सेम रिपीट होते हैं क्वेश्चन। इसका सही आंसर था उल्लू। क्या था? उल्लू। देखिए उल्लू की जो आंख होती है सामने की तरफ होती है, बाकी जो चिड़िया होती है उनकी आंख होती है साइड में। बाकी चिड़ियों की आंख कैसे होती है? साइड में होती है। जो उल्लू है उसकी आंख जो है वो सामने की तरफ होती है। तो ये यहाँ से जो है आपका लिया गया था। तो इसका जो है अगर आपने किया होगा ऑप्शन नंबर 4 अगर आपने किया था तो आपका सही हो गया होगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना लास्ट में कितने क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, क्या है? तीन पक्षियों का वह समूह जिसका प्रत्येक सदस्य वस्तुओं को हमारी तुलना में 4 गुना अधिक दूरी से स्पष्ट देख सकता है। जो वस्तु हमें 2 मीटर की दूरी से दिखाई देती है उसे ये पक्षी 8 मीटर दूरी से देख लेते हैं। तो ये पक्षी कौन सा है आपको बताना है। पहला ऑप्शन है बाज, कौवा, कबूतर। दूसरा ऑप्शन है बाज, चील और गिद्ध। तीसरा ऑप्शन है कबूतर, तोता और चील। चौथा ऑप्शन है कौवा, चील और बुलबुल। तो सभी लोग एक बार इसका आंसर करिए, नोट कर लीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। फिर हम देखते हैं क्वेश्चन कहाँ से आया था और इसका सही आंसर क्या होगा। हुआ यह एनसीईआरटी बुक से क्वेश्चन लिया गया था। लिखा है चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे 4 गुना ज़्यादा दूर से देख पाते हैं। तो इसका यही सही आंसर हो जाएगा। कौन सा है इसका सही आंसर? चील, बाज और गिद्ध। कहाँ पे दिया? यह ऑप्शन नंबर 2 जो है इसका ये हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। अगर आप लोगों ने ऑप्शन नंबर 2 इसका सेलेक्ट किया होगा तो आपका भी ये आंसर जो है सही हो गया होगा। क्या है? बाज, चील और गिद्ध जो है वो हमसे कितने 4 गुना ज़्यादा, कितना 4 गुना अधिक दूरी तक स्पष्ट देख सकते हैं बाज, चील और गिद्ध। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। आगे देखते हैं क्वेश्चन, अंडमान के द्वीपों में सुनामी किस वर्ष में आई थी? जो हमारे अंडमान के द्वीप हैं वहाँ पर सुनामी किस वर्ष में आई थी ये पूछा गया है। ऑप्शन है 2001 में, 2002 में, 2004 में या फिर 2012 में। सभी लोग इसका आंसर कर लीजिए, फिर देखते हैं क्वेश्चन कहाँ से उठाया गया था ये। उम्मीद है अब तक आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा इसका। तो ये आई थी 2004 में। ये देखिए सन 2004 दिसंबर में आए सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान के खास आदिवासी जात समझ गई। उन्होंने वह इलाका खाली कर दिया। इस प्रकार इस जात के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। तो यह आई थी सन 2004 दिसंबर में। कब आई थी?
सन 2004 दिसंबर में अंडमान के द्वीप पर सुनामी आई थी। तो इसका जो है ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल सही हो जाएगा और ये एनसीईआरटी की बुक में आपका दिया हुआ था, वहाँ से क्वेश्चन लिया गया है। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो शेयर करते चलिए क्लास को और वीडियो को लाइक करते हुए चलिए, पूरी क्लास में बने रहिएगा। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं जो पूछे गए थे आपके, सारे के सारे क्वेश्चन वही हम लेकर के आए हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, क्या है? सलाद के विषय में नीचे दिए गए विषय पर विचार कीजिए। आपको विचार करना है। पहला ऑप्शन दिया गया है, सलाद लगभग 20 घंटे पेड़ से उल्टे सिर लटक कर मस्ती से सोता है। दूसरा है, सलाद जिस पेड़ पर रहता है उसी पेड़ के पत्ते खाकर अपना पेट भरता है, इसे कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं होती है। तीसरा है, सलाद की आयु लगभग 20 वर्ष होती है और इतने समय में या केवल दो पेड़ों पर ही जाते हैं। तो बताइए इन, इन तीनों में से कौन कौन से ऑप्शन सही हैं। देखते हैं सलाद के बारे में थोड़ा। ये देखिए, ये देखो लटका हुआ है सलाद। ये भालू जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं। ये दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ से उल्टे सिर लटक कर मस्ती में सोते हैं। कितने घंटे? सत्रह घंटे। यहाँ पे कितने दिया है? बीस घंटे, यानी ये हो गया गलत। यहाँ पे होना चाहिए था सत्रह घंटे, तो हो गया बीस घंटे। ए वाला हो गया हमारा गलत। दूसरा देखते हैं, जिस पेड़ पर रहते हैं उसी पेड़ के पत्ते खाकर पलते हैं, इसीलिए इन्हें कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। जब ये अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वे पास के पेड़ पर जाते हैं। यानी इसका जो ऑप्शन नंबर टू है कि सलाद जिस पेड़ पर रहता है उसी के पत्ते खाकर अपना पेट भरता है, इसे कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं होती। बी वाला हो गया सही। अब देखते हैं सी वाला सही है या फिर नहीं है। उम्र देखते हैं इसकी कितनी होती है। लिखा है कि लगभग चालीस वर्ष के अपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। लगभग चालीस वर्ष लिखा है। यहाँ पे लिखा था सलाद की आयु लगभग बीस वर्ष होती है, यानी ये भी हो गया गलत। तो इसका बच गया ओनली बी, और जहाँ पे सिर्फ बी ऑप्शन दिया रहा होगा वही ऑप्शन हो जाएगा आपका सही। अगर आपने भी ऑप्शन नंबर टू इसका सिलेक्ट किया था ओनली बी, तो आपका सही आंसर हो गया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति ने गांधीधाम से नागरकोइल के लिए बारह दस दो हज़ार इक्कीस को ट्रेन के डिब्बे में प्रवेश किया। ट्रेन गांधीधाम से बाईस बजकर तीस मिनट पर चली और दो दिन के पश्चात अर्थात चौदह दस दो हज़ार इक्कीस को बाईस बजकर तीस मिनट पर नागरकोइल पहुंच गई। यदि गांधीधाम और नागरकोइल के स्टेशन के बीच की दूरी पच्चीस सौ बानवे किलोमीटर है तो इस ट्रेन की औसत चाल कितनी होगी? अगर आपको ये क्वेश्चन निकालने आते हैं तो आप निकालिए और इसका आंसर बताइए क्या होगा। आप लोग निकालिएगा। इसका ऑप्शन नंबर वन अगर आपका निकल के आएगा पंद्रह मीटर पर सेकंड तो फिर बिल्कुल सही आएगा ऑप्शन नंबर वन। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, घाना नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? घाना नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान या फिर गुजरात? तो आंसर आप लोगों को करना था इस क्वेश्चन का, बताइए सभी लोग क्या इसका सही आंसर हो जाएगा।
तो घाना नेशनल पार्क जो स्थित है वो है राजस्थान में। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही है। देखते हैं क्वेश्चन लिया कहाँ से गया था। क्वेश्चन लिया गया था आपकी बुक से, लिखा है हमारे देश में बाघ और अन्य कई जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने का खतरा है। हमारे देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कार्बेट नेशनल पार्क, याद रखना इनको। राजस्थान के भरतपुर ज़िले में घाना, कहाँ है? राजस्थान के भरतपुर ज़िले में घाना नेशनल पार्क है। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल सही हो गया। घाना नेशनल पार्क कहाँ पर है? राजस्थान में है, भरतपुर ज़िले में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारी वर्षा वाले क्षेत्रों जैसे असम में रहने वाले ग्रामीणों लोगों को अपने घर किस प्रकार के बनाने चाहिए? अब आज ये नहीं पूछ रहा है कि किस प्रकार के बने होते हैं, ये पूछ रहा है कि असम के लोगों को अपने घर किस प्रकार के बनाने चाहिए। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया, थोड़ा सा घुमा के पूछा है बस। ऑप्शन है बांस के घर, दूसरा है बांस के खंभों पर ढालू छत वाले घर, तीसरा है मिट्टी और फूस के बने घर, चौथा ऑप्शन है सपाट छतों वाले लकड़ी के घर। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग इसका आंसर कर दीजिए एक बार। बांस के घर होंगे या फिर बांस के खंभों पर ढालू छत वाले घर होंगे? तो इसका आंसर देने से पहले एक बार हम पढ़ लेते हैं। एनसीईआरटी बुक से क्वेश्चन उठाया गया था। मैं असम के मौलन गांव से आया हूँ। हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर ज़मीन से लगभग 10 से 12 फुट ऊंचे बने होते हैं। इन्हें मजबूत बांस के खंभों पर बनाते हैं। ये घर अंदर से भी लकड़ी के ही बने होते हैं। तो मजबूत बांस के खंभों पर ढालू छत वाले घर बनाए जाते हैं असम में है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर आप लोगों ने भी ऑप्शन नंबर टू किया था तो आपका भी यह, यह क्वेश्चन सही हो गया होगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह कहाँ से आया था। क्वेश्चन नंबर बारह आया था घटपर्णी यानी कि शिकारी पौधा या फिर पिचर प्लांट जो कीट और मेढक तक को फंसाकर खा सकता है, हमारे देश के एक पूर्वी राज्य में, में भी पाया जाता है। इस राज्य का नाम क्या होगा? कल यह क्वेश्चन पूछा गया था, यानी कि इक्कीस दिसंबर की शिफ्ट को भी यह क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन उसमें यह नहीं पूछा गया था किस राज्य में यह पाया जाता है, इसकी विशेषताएं पूछी गई थी। तो हमने कल बहुत आराम से इसके बारे में जानकारियाँ ली थी कि यह कहाँ पर, मतलब कि भारत में कहाँ पर पाया जाता है। तो देखते हैं आज फिर से इसके बारे में हम, और इसको आप लोग याद करते चलिए साथ साथ में, क्योंकि क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी सौ परसेंट बनेगा घटपर्णी पौधा से संबंधित। चलिए एनसीईआरटी बुक से ये लिया गया था। दिया है कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो चूहों, मेढकों, क्या दिया है, कुछ ऐसे पौधे होते हैं, शिकारी पौधे के नाम से ये दिया है, यहाँ पे देखिए। उसके बाद में दिया कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो चूहों, मेढकों, कीड़ों मकोड़ों, छोटे जीवों का शिकार करते हैं। इनमें निपेन निपेंथिस सबसे ज़्यादा मशहूर है। यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है।
भारत के किस राज्य में पाया जाता है? भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर टू जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यह भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। और देखिए इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है, जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है। घड़े से खास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े खींचे चले आते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते हैं। देखा ये पौधे भी शिकार या फिर शिकारी होते हैं और कितनी चतुराई से शिकार करते हैं। तो इसकी जितनी भी विशेषताएं थी हमने आज की इस अपनी टिप्पणी में जो है पढ़ लिया इसके बारे में है। और यहाँ से क्वेश्चन सौ परसेंट बनेगा आपके एग्जाम में, भले ही दो से तीन शिफ्ट में पूछा जाए, लेकिन पूछा जरूर जाएगा घटपर्णी पौधे से क्वेश्चन। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। इसका जो सही आंसर था वो हो गया मेघालय, ऑप्शन नंबर टू। अगर आप लोगों ने भी इसका मेघालय किया रहा होगा तो आपका आंसर बिल्कुल सही हो गया होगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह कहाँ से लिया गया था और किस प्रकार से आया था। बाईस तारीख की शिफ्ट का क्वेश्चन है। दिया दो बच्चों की क्लिनिकल विकृत रिपोर्ट नीचे दी गई है। नीचे दिए गए अनुसार थी आरती एक लड़की है, उसकी आयु बारह वर्ष है, स्त्री है, होमोग्लोबिन उसके अंदर है दस दशमलव पाँच, और एक लड़का है नमन, उसकी आयु बारह वर्ष है, उसकी जो होमोग्लोबिन रिपोर्ट आई है वो आठ आई है। तो आपको यह बताना है कि उपरोक्त रिपोर्ट के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा एक निष्कर्ष निकाला जा सकता है। पहला ऑप्शन है आरती अनीमिया रक्तअल्पता से पीड़ित है, दूसरा ऑप्शन है नमन अनीमिया रक्तअल्पता से पीड़ित है, तीसरा ऑप्शन है दोनों ही अनीमिया या फिर रक्तअल्पता से पीड़ित हैं, चौथा ऑप्शन है दोनों ही अनीमिया से पीड़ित नहीं है। तो आपको इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है तो बताइए एक बार सभी लोग इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखते हैं क्वेश्चन कहाँ से लिया गया था। क्वेश्चन लिया गया था यहाँ से, अनीमिया क्या है। डॉक्टर ने कहा कि खून में होमोग्लोबिन या फिर आयरन की कमी है। डॉक्टर ने ताकत की दवाई दी, गुड़ आंवला और हरे पत्तेदार सब्जियां जरूर खाने के लिए कहा। यह रिपोर्ट है, होना चाहिए था बारह से सोलह और कितना है आठ है, यानी कि उसके अंदर अनीमिया की कमी पाई गई है, अनीमिया है इसको। और इधर ये जो है ये लड़के की रिपोर्ट थी। इधर देखिए एक ही नाम इधर दोनों तरफ इसने लिख दिया, इधर भी आरती लिखा, इधर भी आरती लिखा है। तो लड़के की जो है रिपोर्ट ये आठ थी, इसको चाहिए थे बारह से सोलह और लड़की को चाहिए था, इसको भी बारह से सोलह चाहिए था, इसके अंदर टेन पॉइंट फाइव था। तो दोनों के अंदर जो है अनीमिया की कमी पाई गई थी। तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल सही होगा, दोनों ही अनीमिया से पीड़ित हैं, तो ऑप्शन नंबर थ्री अगर आपने किया है तो बिल्कुल सही आपका आंसर हो गया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है अल बिरूनी एक यात्री जिसने हमारे देश का भ्रमण किया था। किसने किया था? एक यात्री था अल बिरूनी जिसने हमारे देश का भ्रमण किया था के बारे में नीचे दिए गए कथन पर विचार कीजिए। आपको यहाँ पे तीन कथन दिए गए हैं, इनके ऊपर विचार करना है कौन कौन से कथन सही हैं। और इस कथन को पढ़ने से पहले हम, हम इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं जो हमारी बुक में दिया गया है, एनसीईआरटी यहाँ पे दी गई हैं इसके बारे में जानकारियाँ। अल बरूनी की नज़र से देखते हैं क्या है। हज़ार से भी ज़्यादा साल पहले एक यात्री भारत आए, इसका नाम था अल बिरूनी। अल बिरूनी जिस देश से आए थे उसे आजकल उज्बेकिस्तान कहते हैं। अल बिरूनी ने बहुत ही बारीकी से चीज़ों और जगहों को देखा और उनके बारे में लिखा, ख़ास तौर से वे जो उन्हें अपने देश से अलग लगी उन चीज़ों के बारे में उन्होंने लिखा। चलो देखें कि अल बिरूनी उस समय के तालाबों के बारे में क्या लिखते हैं। लिखा है, यहाँ के लोग तालाब बनाने में तो माहिर हैं, अगर हमारे देश के लोग इन्हें देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। बहुत बड़े बड़े भारी पत्थरों के बहुत बड़े बड़े भारी पत्थरों को लोहे के कुंडों और सरियों से जोड़कर तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनाए जाते हैं। इन चबूतरों के बीच में ऊपर से नीचे जाती हुई सीढ़ियों की लंबी कतारें होती हैं। लोगों के उतरने चढ़ने के लिए रास्ते अलग अलग होते हैं। यहाँ कभी भीड़ लगने से परेशानी नहीं होती है। उसके बाद है, आज इतिहास पढ़ने वाले लोगों को अल बिरूनी की किताब से उस ज़माने के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। यह डाक टिकट सत्रह यह डाक टिकट उन्नीस सौ तिहत्तर में छपी थी, जब उनके जन्म के हज़ार साल पूरे हुए थे। आप लोग इसको याद रखना, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि अल बिरूनी के जन्म को हज़ार साल उन्नीस सौ तिहत्तर में पूरे हुए थे। उस दिन यह डाक टिकट, ये जो आपके सामने लगी है फ़ोटो, ये छपी थी कब? जब उन्नीस सौ तिहत्तर में इनके जन्म को एक हज़ार साल पूरे हुए थे। तब क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि अल बिरूनी के जन्म को एक हज़ार साल कब पूरे हुए थे, तो उन्नीस सौ तिहत्तर में पूरे हुए थे। आप लोग इसको याद रखना। अब हम पढ़ेंगे कथन जो हमारे क्वेश्चन में दिए गए हैं। यहाँ पे हमने पढ़ लिया इसके बारे में जानकारियाँ। पहला कथन है, अल बिरूनी ने भारत का भ्रमण हज़ार वर्ष से भी पहले किया था। तो हमने पीछे पढ़ लिया, बिल्कुल सही है, हज़ार वर्ष से पहले भी इन्होंने हमारे देश का भ्रमण किया था। उसने उन चीज़ों के बारे में लिखा जो जो उसके अपने देश से बहुत भिन्न थीं, विशेष रूप से पानी को एकत्र करने के लिए बनाए गए तालाब। बिल्कुल सही है। दूसरा, उसने लिखा था तालाब के बारे में। जो ऑप्शन नंबर तीन था वो है, हम उनके लेखों से अपने इतिहास के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं, तो ये भी सही है, यानी इसका ए बी सी तीनों सही थे। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर अगर आप लोगों ने किया होगा तो आपका बिल्कुल सही हुआ होगा। बाईस दिसंबर की शिफ्ट के क्वेश्चन है ये सारे के सारे। अगर आपकी शिफ्ट में क्वेश्चन आया था और आपने भी इसका ऑप्शन नंबर फोर यानी कि ए बी सी तीनों को सही किया होगा तो आपको मिल गया होगा एक नंबर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। नीचे दिए गए व्यक्तियों में से सबसे पहले मच्छर के पेट में झांका और यह सिद्ध किया कि मच्छर मलेरिया फैलाते हैं। आगे चलकर उसे उसकी खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बताइए, ग्रेगर जॉन मेंडल, रोजान रोजालिंड फ्रैंकलिन या फिर रोनाल्ड रॉस या फिर बोमोंट। तो इनमें से कौन था जिन्होंने मच्छर के पेट में झांका और सिद्ध किया कि मच्छर मलेरिया फैलाते हैं। तो एक बार सभी लोग इसका आंसर करिए, बताइए क्या हो जाएगा सही। देखते हैं क्वेश्चन आया कहाँ से था। क्वेश्चन आया था यहाँ से रोनाल्ड रॉस गया था, लेख है मच्छर के पेट की कहानी और वैज्ञानिक की जुबानी। यह मज़ेदार किस्सा आज से लगभग सौ साल पहले का है। एक वैज्ञानिक ने यह पता लगाया कि मलेरिया मच्छर से फैलता है। चलो उनसे ही सुनते हैं कि इस बारे में क्या कहते हैं। मेरे पिता भारतीय थल सेना में जनरल थे। मैंने डॉक्टरी की पढ़ाई की, लेकिन मेरी दिलचस्पी कहानियाँ पढ़ने, कविता लिखने और संगीत और ड्रामे में थी। खाली समय में मैं यही सब किया करता था। तो क्वेश्चन यहाँ से लिया गया था रोनाल्ड रॉस को जो है ये ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किसके लिए दिया गया था नोबेल पुरस्कार? इसी के लिए दिया गया था। इन्होंने मच्छर के पेट में झांका और सिद्ध किया था कि मच्छर से मलेरिया फैलता है। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन जो है अगर आप लोगों ने किया होगा तो आपका बिल्कुल सही हो गया होगा। तो ये थे आपके बाईस दिसंबर में पूछे गए EVS के वो सारे क्वेश्चंस जो हमने आपको करवाए हैं। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो ज़रूर शेयर करिएगा सेशन को, तो आपको ज़्यादा समझ में आता होगा कि हाँ एनसीईआरटी बुक से ही क्वेश्चन आते हैं। इससे आपका मनोबल बढ़ेगा और आप अपनी तैयारी को अच्छी तरीके से कर पाएंगे। तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि क्लास कैसी लगी, अच्छी लगी तो शेयर जरूर करिए और वीडियो को लाइक करके जाइएगा। अभी के लिए धन्यवाद, मिलते हैं कल फिर से तेईस दिसंबर को पूछे गए उन सभी क्वेश्चनों के साथ में जो आपकी शिफ्ट में आए थे और आपको आसान या फिर हार्ड लगे थे। तब तक के लिए आप लोग आराम से पढ़ते रहिए और अपनी तैयारी को करते रहिए। धन्यवाद, बाय बाय।